दोस्तों आप अगर एक U S B type A to U S B type C cable खरीदना चाहते हैं तो ये है belkin की तरफ से आने वाला U S B type A to type C U S B cable, जिसका लेंथ है थ्री पॉइंट थ्री फीट, जो कि आपका वन मीटर लेंथ है। और इसके अंदर आपको ड्यूरेबिलिटी टेस्टेड देखने को मिलता है, एट थाउजेंड प्लस इसके अंदर बेंड किया गया है, तो एट थाउजेंड प्लस बेंड को ये सह सकता है। तो क्या ये cable आपके फ़ोन में सपोर्ट करेगा और इसमें बूस्ट चार्ज लिखा गया है, क्या ये cable आपका फ़ोन को फास्ट चार्ज कर पाएगा, क्या ये belkin का cable आपका जो क्वालिटी रिक्वायरमेंट होगा वो फुलफिल कर पाएगा, और इस यूएसबी cable का डेटा ट्रांसफर स्पीड कैसा होगा वो भी हम लोग इस वीडियो में चेकआउट करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। और पहली बार हमारे चैनल देख रहे हैं inyle tech मतलब डिटेल में टेक वीडियो, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो belkin का जो U S B type A to type C cable है वो कुछ इस तरह के बॉक्स पैकेट में आता है और यहाँ पे बॉक्स पे मेंशन है कि ये थ्री पॉइंट थ्री फीट का cable है और ड्यूरेबिलिटी टेस्टेड है। और पीछे की तरफ U S B I F certified है, मतलब इलेक्ट्रिकल और एनवायरमेंटल जो स्टैंडर्ड्स है वो सब कुछ इसके अंदर मेंटेन किया गया है और रीइंफोर्स cable इसके अंदर आपको दिया गया है। तो इसको बॉक्स को ओपन करेंगे इस तरह से। तो इस तरह से बॉक्स ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे यूएसबी cable देखने को मिल जाएगा और ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिलेगा, पूरा चाइनीज़ में है, आपको समझ में नहीं आएगा। तो ये हमारा cable है, इस तरह से बॉक्स में आता है, कुछ फैंसी पैकेजिंग नहीं है, ऐसे ही आपको टाई के अंदर बंधा हुआ ये cable देखने को मिलता है। तो सबसे पहले इस cable का क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो cable का क्वालिटी है, cable का थिकनेस है वो बहुत ही अच्छा है और थोड़ा सा रागेड टाइप आपको cable देखने को मिलता है। रागेड नहीं, ये प्लेन ही है, इसके अंदर कुछ टेक्सचर नहीं है, बट cable का थिकनेस बहुत ही मोटा है और ये देखने में मतलब ज़बरदस्त लग रहा है कि हाँ क्वालिटी इसके अंदर है। और यहाँ पे यूएसबी टाइप ए जो पोर्ट है इसका भी क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। इसका वायर का क्वालिटी, इसका जो रबर का मटेरियल जो यूज़ किया गया है ये आपको छूते ही समझ में आएगा कि इसका क्वालिटी कैसा है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे यूएसबी टाइप ए जो पोर्ट है इसका भी क्वालिटी बहुत ही अच्छा है और आपको पीछे की तरफ belkin का ब्रांडिंग देखने को मिलता है। और U S B type C port की बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो इसका भी मटेरियल बहुत ही अच्छा है और इसका भी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी और मटेरियल जो इसके अंदर यूज़ किया गया है ये काफ़ी अच्छा है। और आपको एक मीटर cable देखने को मिलता है, तो ये आसानी से टैंगल नहीं होता है, टैंगल फ्री है। तो छोटा सा cable है और इसका भी एक सिक्स फीट का वर्जन आता है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। आपको अगर लंबा cable चाहिए, थोड़ा लेंथी cable चाहिए तो आप वो भी देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं सारा लिंक दे दूंगा, वहां से आप परचेज कर सकते हैं। तो ये जो belkin का U S B type A to type C cable है, इसका यूज़ करके आप अपना फ़ोन को फास्ट चार्ज कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे वो हम लोग देखेंगे। तो टाइप सी cable को मैं इंसर्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फास्ट चार्जिंग लिखा आ रहा है। तो डेफिनेटली आप इस cable का यूज़ करके अपना फ़ोन को फास्ट चार्ज कर सकते हैं। तो मैंने इस belkin का यूएसबी cable को अपना कंप्यूटर में अटैच कर लिया है और अपना फ़ोन को लगा दिया है। तो ये जो फाइल है इसको कट करके हम लोग डेस्कटॉप में पेस्ट करेंगे। तो इसमें जो हमारा रीड स्पीड है यूएसबी cable का वो देखने को मिल जाएगा।
तो आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये फाइल कॉपी हो रहा है अपना डेस्कटॉप में। तो ये फ़ोन से डेस्कटॉप में कॉपी हो रहा है, मतलब इसमें रीड स्पीड आपको देखने को मिल रहा है इतना अच्छा। तो अब हम लोग राइट स्पीड चेक करेंगे, मतलब डेस्कटॉप से फ़ोन में कॉपी करेंगे। तो इस फाइल को कॉपी किया और ये seven fifty four M B का फाइल है। तो इसको पेस्ट होने में, इसको कॉपी होने में कितना टाइम लग रहा है अब देखिए। तो यहाँ पे जो ट्रांसफ़र स्पीड मुझे दिखाई दे रहा है ये बहुत ही अच्छा है, मतलब आपको एक अच्छा ट्रांसफ़र स्पीड आपको इस cable में देखने को मिलता है। तो अब डेफिनेटली फाइल ट्रांसफ़र के मामले में भी ये cable बहुत ही अच्छा है। तो ये जो cable है आप अगर लेना चाहते हैं तो ओवरऑल इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। मैं इसको काफ़ी दिन से यूज़ कर रहा हूँ और उसके बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो ओवरऑल लगभग वन मंथ यूज करने के बाद मुझे लगा है कि ये cable बहुत ही अच्छा है और आपके लिए भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो ये belkin का U S B type A to type C cable आप अगर लेना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली ले सकते हैं। इसका यूज़ करके आप फास्ट चार्ज भी कर सकते हैं और इसका डेटा ट्रांसफ़र स्पीड भी बहुत ही अच्छा है और इस cable का बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है। एक ही इसका ड्रॉबैक है कि इसमें आपको ब्रेडेड cable देखने को नहीं मिलता है। ब्रेडेड cable अगर होता तो ये और भी अच्छा होता। तो ओवरऑल इस belkin का cable का जो परफॉर्मेंस है, क्वालिटी है, वो बहुत ही अच्छा है। फास्ट चार्जिंग भी ये सपोर्ट करता है। तो आप अगर इस belkin का U S B type A to type C cable लेना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली ले सकते हैं। तो इतना ही था इस वीडियो में। तो मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए बाय बाय।